नमस्कार दोस्तों, मैं राहूल रंगारे, कोटिलेक अदमी भोपाल, छिनवाडा और बालागाट शाका संचालग बार्वी का रिजल्ट आया है, उन सभी उत्तिर्न छात्रों को बहुत बहुत बढ़ाय देता हूँ और जो उत्तिर्न नहीं हुए, वो भी हताश नहीं हो, जीवन में यह अंतिम परिक्षा नहीं थी, अभी जीवन में बहुत सारी परिक्षा बच्ची है कई चात्र जो उत्तिर्न नहीं हुए उनको भी हताश होने की ज़रत नहीं है कि उन्होंने इस परिक्षा को उत्तिर्न नहीं किया है जो चात्र उत्तिर्न हुए है उनको बताना चाहूंगा कि आपका बारवी का जो वर्ष था वो बहुत महतोपुर्ण था अभी आप graduation करने जाएंगे और आप career के संबन में आपका जो शुरुवात होगी कि आप career में क्या बनना चाहते हैं, किस में आपका लक्ष क्या है, कि आपको क्या उद्देश है, कि career में आप किस लक्ष को पाना चाहते हैं, तो मेरा आप सभी लोगों से कहना है कि आप उसकी बहुत अच्छे से काउंसलिंग ले और ग्रैजिवेशन के साथ साथ आप जिस लक्ष को पाना चाहते हैं उसकी तैयारी करें आपके लिए बहुत सारे आफशन खुले हैं बारवी के बाद कई छेत्रों में आप जा सकते हैं सिव blinking सर्विसेस में जा सकते हैं डिफेंस में जा सकते हैं और आप प्रतियों की परिक्षाउ की माद्यम से आप अपने जीवन में जो कुछ बनना चाहते हैं आप अपना लक्ष बनाना चाहते हैं उस लक्ष की पूरती के लिए एक अच्छी काउंसलिंग के आपको ज़र O होती है आप कोटिले अकैदमी की शाखा में जा सकते हैं हमारा सभी स्टाफ सभी फैकल्टी मेंबर सरे काउंसलर्स आपको आप जो कुछ जानकर है असिल करना चाहते हो बताएंगे सिविल सर्विसेस में आपने देखा होगा कि कोटिले संस्थान में जुड़ना है या किस पद को पाने के लिए आप लाला ही थे उस पद को आपको कैसे हासिल करना है या निरने आपका स्वयमका होगा लेकिन आप जरूर अच्छी जगह जाके काउंसलिंग ले आप सभी को फिर से मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं कि आपने बार्वी की परिक्षा उत्तिन की और आप अपने जीवन में क्यारियर के पड़ाओं में आगे बढ़ रहें धन्यवा कर दो